नमस्कार, Krishna classes में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम Poem डिस्कस करेंगे Mother. ये Mother Poem है, ये Keki N.Daruwala ने कंपोज्ड की है, मतलब Keki N.Daruwala ने इसको लिखा है। यह Poem Mother पोइट की Mother के लिए डेडिकेटेड है, मतलब पोइट जो हैं Keki N.Daruwala, उन्होंने अपनी Mother को डेडिकेट किया है, इसमें Mother के लिए समर्पित है, अपनी Mother के बारे में लिखा है। और यह एक ऑटोबायोग्राफिकल Poem है। अगली बात, यह Poem भारतीय समाज की मदर्स की कंडीशन को शो करती है। तो देखते हैं कैसे ये भारतीय समाज की मदर्स कैसी हुआ करती थी और क्या-क्या उन्होंने किया। तो ये हम पढ़ेंगे Poem, तब हमें पता चलेगा कि ये किस तरह की Poem है। देखेंगे तो ये पोइट हैं Keki N.Daruwala, अपनी Mother को कह रहे हैं, your spine goes creaking now across the bow of your body, your skin preserves the past in its creases like mummy wrap. Mummy wrap जो होता है, चलो बाद में बताते हैं। Your spine goes, आपकी जो स्पाइन है, स्पाइन मतलब रीढ़ की हड्डी, क्रीकिंग, क्रीकिंग कर रही है, चटक गई है, चटकती जा रही है ना अब, across the bow of your body, और अक्रॉस पार कर जा, करती जा रही है बो ऑफ your body, मतलब आपका जो शरीर है वो बो, बो मीन्स होता है धनुष, धनुष की तरह होता जा रहा है। मतलब उसकी जो Mother है पोइट की, वो झुकती जा रही है। मतलब आपने देखे हो बुजुर्ग जब ज़्यादा बुजुर्ग हो जाते हैं तो कमर पे से आगे को झुक जाते हैं, झुक के चलने लगते हैं। तो वो अपनी Mother से कह रहे हैं पोइट कि आपकी जो रीढ़ की हड्डी है वो क्रीकिंग करने लगी है, करती जा रही है, चटकने लगी है, और क्या है, आप बो की तरह होती जा रही है, मतलब आपकी बॉडी एक बो की तरह होती जा रही है, धनुष की तरह होती जा रही है। Your skin preserves the past in its creases. Your skin, आपकी जो स्किन है, प्रिजर्व्स करती है, मतलब सुरक्षित रखे हुए है, the past, आपके भूतकाल को, इन इट्स क्रीजेस, अपनी, इन मीन्स में, it's means इसकी, क्रीजेस मीन्स झाइयाँ, जो झुर्रियाँ पड़ जाती हैं स्किन पर। ऐसा लग रहा है पोइट को जो आपकी स्किन है, जो उन पर जो क्रीजेस हो गए हैं, झुर्रियाँ आ गई हैं, वो ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपके पास्ट को प्रिजर्व किया रखा है कि आपने अपने पास्ट में कितनी मेहनत की है, क्या किया है, ये सब आपकी स्किन को देख करके पता चल रहा है कि आपने कितना संघर्ष किया है, आपकी लाइफ कैसी रही है, ये सब इससे पता चल रहा है। तो क्योंकि हम किसी भी Mother को देख लें, जैसे बहुत सुंदर एकदम हट्टी कट्टी होती है कोई भी मतलब महिला, तो हम जान जाते हैं इसकी लाइफ कैसी है ना, ये मतलब खुश है, सुखी है, संपन्न है। और कोई महिला इस तरह की होती है बेचारी जिसकी स्किन पर झुर्रियाँ आ गई हैं, चेहरा डला ढला हुआ है, हाथ एकदम हार्ड हैं, तो ऐसा लगता है इसका जो लाइफ है बहुत कैसी है, कष्टकारी इसकी लाइफ है, इसने अपनी लाइफ में बहुत संघर्ष किए हैं, ऐसा मतलब उसकी स्किन को देख के पता चलता है। तो वही यहाँ पर पोएट अपनी Mother के लिए कह रहे हैं कि your skin preserves the past, आपकी स्किन आपके पास्ट को प्रिजर्व कर, कर रही, कर, करे हुए है, मतलब कर रखा है उसने। आपकी स्किन बता रही है, आपकी झाइयाँ बता रही हैं, झुर्रियाँ बता रही हैं आपके पास्ट को। लाइक ममी रेप, जिस तरह से ममी को, ममी को मुर्दे को, मतलब रेप मीन्स होता है लपेट कर रखना, लाइक मीन्स तरह, यहाँ सिमली है, सिमली फिगर ऑफ स्पीच हुआ है यहाँ पर लाइक, ठीक है। तो ममी रेप की तरह आपकी स्किन ने आपके पास्ट को प्रिजर्व कर रखा है, सुरक्षित कर रखा है, जिस तरह से ममी रेप को प्रिजर्व करके सुरक्षित करके रखा जाता है। मिस्र में मुर्दों को, ममी रेप क्या होता है मैं आपको समझाती हूँ, ममी क्या होती है। मिस्र में मुर्दों को ममी की फॉर्म में सुरक्षित कर लिया जाता है। मतलब प्राचीन मिस्र सभ्यता में किसी भी इंसान की मौत हो जाती थी, मौत के बाद उसके मृत शरीर को केमिकल से संरक्षित करके रख लिया जाता था, रेप करके, लपेट करके उसमें, तो इम्पोर्टेंट पर्सन्स की। तो इस तरह से प्राचीन मिस्र सभ्यता में बहुत ममीज होती थी। तो जिस तरह से ममी रेप, ममी को रेप करके, रैप करके, रेप नहीं कहेंगे, रैप करके, लपेट करके रख लिया जाता है, उसी तरह से सुरक्षित करके रख लिया है, उसी तरह से आपकी स्किन ने आपके पास्ट को प्रिजर्व करके रखा हुआ है। आगे देखेंगे next stanza, your eyes do not sputter, sputter with the same fires as they discharge the arrows of your love, your memories of memories flounder.
तो your eyes do not sputter, sputter का मतलब है एक तरह से कहिए चमकना। तो your eyes do not sputter, तो आपकी आँखें अब चमकती नहीं है, आँखों में वो चमक नहीं रही है। भाई बुढ़ापा आएगा तो आँखों में चमक, जो युवावस्था में चमक होती है आँखों में, वो बुढ़ापे पर कैसे रह सकती है। तो आपकी आँखों की जो स्पटर चमक है वो जा चुकी है, आपकी आँखों में चमक नहीं रही है। विद the same fire, मतलब उसी सेम फायर से, सेम का मतलब जो युवा अवस्था में जिस तरह से आपकी फायर हुआ करती थी, फायर का मतलब अग्नि होती, अग्नि का मतलब वो, वो चमक, उस चमक के साथ, सेम फायर के साथ, विद मीन्स साथ, सेम मीन्स उसी, उसी फायर के साथ आपकी आँखें अब नहीं चमकती हैं। मतलब जो युवावस्था में आपकी आँखों में चमक हुआ करती थी वो चमक अब आपकी आँखों में नहीं है। As they discharge the arrow of your love, as they discharge, way discharge करती हैं, the arrow means तीर ऑफ your love, आपके प्यार के, मतलब इन आँखों में चमक तो नहीं रही है लेकिन फिर भी ये क्या छोड़ती हैं, निकालती हैं, एरो ऑफ your love, आपके प्यार के तीर छोड़ती हैं। मतलब आपकी आँखों में वो प्यार झलकता है, वो लव, अ, ऐसा लगता है कि चमक नहीं है फिर भी आपकी आँखों में अपने बच्चों के लिए, अपने नाती पोतों के लिए प्यार डिस्चार्ज होता है। Your memories flounder, flounder मतलब होता है एक तरह से, अ, भूल, जैसे बूढ़े हो जाते हैं ना तो मिस्टेकली कुछ को कुछ कह जाते हैं और, अ, भूलने की एक आदत हो जाती है, भूलने लगते हैं। तो your memories flounder, आपकी जो मेमोरीज है वो फ्लाउंडर हो चुकी है। आप अब गलती करती हो, मतलब कुछ को कुछ समझने लगती हो, भूल जाती हो मैंने क्या किया क्या नहीं किया। अब, अब आप क्या गलती, amongst, amongst your sons now, अपने बीच बच्चों के, मतलब सन्स मीन्स पुत्र, नाउ अब अपने जो आपके जो पुत्र हैं उनके बीच में भी आप फ्लाउंडर्स कर जाती हो, मतलब आपको ध्यान नहीं रहता कि कौन सा बेटा है तो कौन से ने क्या किया, कौन से ने क्या नहीं किया, मतलब बड़ा बेटा कौन क्या क्या करता था। तो अब पोइट कह रहा है you confuse the one who wet his bed, तो आपको ये भी नहीं अब पता है, उसमें भी कंफ्यूजन होती है अब आपको कि आप इतनी बूढ़ी हो गई हो कि you confuse, आप कंफ्यूज होती हो, आपको ये भी नहीं ध्यान है कि कौन सा बेटा, वन मीन्स मतलब कौन, हु जो, बेड his bed, कौन सा बेटा आपके बेड को, बिस्तर को गीला करता था।
अपने बिस्तर को। मतलब कुछ बच्चे होते हैं ना, छोटे पे सूसू कर देते हैं, बिस्तर पे ही टॉयलेट कर देते हैं। तो आप तो अब इतना फ्लाउंडर, आपकी मेमोरीज जो है इतनी फ्लाउंडर हो चुकी है कि आप तो अपने बच्चों के बीच में भी मतलब आपको कुछ चीज़ें याद नहीं रही हैं कि आपको ये भी नहीं ध्यान है कि आपका बड़ा बेटा बिस्तर गीला करता था या छोटा बेटा बिस्तर गीला करता था। आगे देखेंगे। With one who bite through your breast and made them septic. और कौन सा बेटा बाइट, कौन से बेटे ने काट लिया था थ्रो your breast, feeding करते समय, दूध पीते समय आपके ब्रेस्ट में कौन से बेटे ने आपको काट लिया था, एंड मेड देम सेप्टिक, और उसमें सेप्टिक बन गई थी। उनमें क्या बन गई थी? सेप्टिक बन गई थी। आपको तो ये भी ध्यान नहीं है, इसमें भी अब आपको क्या होती है, कंफ्यूजन होती है, ये भी आपको ध्यान नहीं रहा। When my children ask you things about your childhood, your smile becomes remote and enigmatic. तो जब मेरे बच्चे, मतलब पोइट अब अपने बच्चों की बात कह रहा है, जब मेरे बच्चे आपसे पूछते हैं, when my children ask you, जब मेरे बच्चे आपसे पूछते हैं थिंग्स, चीज़ों के बारे में, अबाउट मी इस बारे में, your childhood, जब मेरे बच्चे आपके बचपन के बारे में पूछते हैं तो your smile becomes remote, तो ये आपकी जो स्माइल है, आप मुस्कुरा जाती हो और बिकम्स हो जाती हो रिमोट, एक रिमोट की तरह, और रिमोट की मतलब बहुत दूर अपनी यादों में खो जाती हो। एंड एनिग्मेटिक का मतलब होता है एक तरह से कह लीजिए एक रहस्यमयी हो जाती हो बिल्कुल, तो खो जाती हो। आपने देखा है घर में, परिवार में छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो दादी, अक्सर बच्चे ज़्यादातर अपनी दादी और दादाजी के पास खेलते हैं। तो दादाजी बताइए ना, दादी जी बताइए ना कि हम इस तरह से खेलते हैं। आप भी अपने बचपन में क्या-क्या खेला करती थी? तो जब पूछते हैं तो अक्सर दादी दादा जो हैं मुस्कुराने लगते हैं और मुस्कुरा करके एक पल के लिए ऐसा लगता है वो खो गए, रहस्यमयी हो गए। एनिग, एनिग्मेटिक का मतलब वो रहस्यमयी हो जाते हैं, रहस्यमय मतलब खो हो जाते हैं, अपने बचपन में चले जाते हैं, सोचने लगते हैं। तो once in six months now, once in six months now you press them to your body to remind us that love was the only written word in the scripture of your hands. Once means एक बार, इन सिक्स मंथ्स छः महीने में एक बार, नाउ you press तुम दबाती हो, देम उनको, टू your body अपने शरीर, अपने शरीर में, मतलब तुम छः महीने में एक बार, छः महीने में एक बार उनको प्यार से अपनी गोद में बिठाती हो, बिठाती थी। मतलब ये कहने का मतलब ये है कि आपने देखा होगा पहले की यहाँ पर एक बात आ रही है कि इस Poem में भारतीय समाज की मदर्स की कंडीशन को शो किया गया है। तो भारतीय समाज में अधिकतर महिलाएँ क्या है कि काम करती हैं, घर का वर्डन होता है। अगर गांव की लाइफ की बात करें तो वहाँ उनका भैंस मवेशी होती है, उसको भी काम करना, खेती बाड़ी भी करना, अपना सारा काम, एक काम करने वाली Mother, ठीक है। तो काम करने वाली Mother के पास इतना समय नहीं होता कि वो अपने बच्चे को रोज़ बैठ करके बहुत दुलार करे गोदी में लेकर के। तो यहाँ पोइट कह रहा है कि कभी कभार, छः महीने में कभी कभार, छठे छमाए जैसे कह देते हैं, छठे छमाए कभी कभी, you press तुम दबाती थी देम उनको your body अपने शरीर में, मतलब अपने शरीर का मतलब यहाँ है press them to your body का मतलब है उनको अपनी गोद में बिठाना, ठीक है। माताएं देखी हैं आपने, गांव में तो जाते होंगे आप, तो बेचारियों के पास इतना समय नहीं होता कि वो रोज गोदी में बिठा के उन्हें दुलार करें। तो कभी-कभी जब कभी उनको टाइम मिलता था दुलार करने का, तो छः महीने में कभी कभार उनको अपने गोद में बिठा के प्यार करती थी। टू रिमाइंड्स, टू रिमाइंड अस, इससे हमें रिमाइंड होता है that love, वह प्यार बाज था ओनली रिटन वर्ड, वही केवल एक रिटन वर्ड था, एक लिखित शब्द था। In the scripture of your hands, आपके हाथों की जो स्क्रप्चर है, स्क्रप्चर होता है एक तरह से धर्म ग्रंथ कहते हैं, तो धर्म ग्रंथ आपके हाथों का जो धर्म ग्रंथ है उसका एक लिखित शब्द होता था। आगे चलेंगे। I think, मैं सोचता हूँ, something shrivelled within you mother, मैं अब सोचता हूँ कि समथिंग श्राइवल्ड, समथिंग मीन्स कुछ श्राइवल्ड हो गया है, मतलब तुम श्राइवल्ड हो गई हो, सूख गई हो, सिकुड़ गई हो, मतलब पतली हो गई हो, बेकार हो गई हो। विदिन you का मतलब तुम्हारे अंदर ये श्राइवल्ड हो गया है, विदिन you, तो तुम सूख गई हो, मैं ऐसा सोचता हूँ Mother माता। The day you broke your bangles and shook the lion dust of my father's from your brow.
और द डे यू ब्रॉक, मुझे वो दिन भी याद है, मुझे ऐसा लगता है कि जो मेरी फादर एक्सपायर हुए उसके कारण ये तुम्हारी ये स्थिति हुई है, तुम जो सूख गई हो, श्राइवल्ड। आप जानते होंगे कि एक काम करने वाली महिला जो घर में इतना काम काज करती है, भारतीय समाज की महिला कितना काम करती हैं और उनकी क्या कंडीशन होती है, और फिर ऊपर से उनका पति भी एक्सपायर हो जाए तो उनकी क्या स्थिति होती है। तो वो सब यहाँ पर पोइट यहाँ पर शो करते हैं कि मुझे वो दिन भी याद है कि आपने ब्रॉक तोड़ी थी, योर बैंगल्स अपनी चूड़ियाँ, एंड शूक हिलाया था मतलब हटाया था, लॉइन डस्ट सिंदूर, माथे का सिंदूर आपने हटाया था, of my father's from your brow, आप अपने अपनी ब्रो से आपने मेरे पिता के नाम का जो सिंदूर है वो हटाया था, और बैंगल्स जो थी, चूड़ियाँ जो थी आपने वो तोड़ी थी, वो दिन भी मुझे याद है। आप उसी के कारण, मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि आप आई थिंक समथिंग श्राइवल्ड, मतलब जो आप श्राइवल्ड हुई हो विद इन यू, वो यही है कि अधिकतर मेरे पिता की मौत के बाद आपकी ये स्थिति हुई है। तो विधवाओं की भारतीय समाज में क्या स्थिति होती है आप इससे भी वाकिफ होंगे। तो ये जो Poem है पोइट की Mother के लिए डेडिकेटेड है, ये ऑटोबायोग्राफिकल Poem है, ठीक है। अगर पूछा जाता है ये किस टाइप की Poem है, what type of poem the Mother, तो कैसी है, ऑटोबायोग्राफिकल Poem है, dedicated to the poet's mother, okay. तो अगली Poem में, अगले वीडियो में इसी Poem का हम क्रिटिकल एप्रिसिएशन देंगे, इसका जो इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है वो डालेंगे, उसके बाद एक एमसीक्यू की वीडियो डालेंगे, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन होगा जिस तरह से कि पोइट अपनी Mother के बारे में या भारतीय समाज की जो महिलाएँ हैं उसके बारे में क्या यहाँ कहना चाहता है, तो एक तरह से क्रिटिकल एप्रिसिएशन ही मान लीजिए। इस तरह से क्वेश्चन डालेंगे, कैसे भी लॉन्ग क्वेश्चन पूछ लेता है आप उसी को लिख देंगे, ओके।